Hello everyone, welcome back my YouTube channel Kanti's kids. आज मैं एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जो बच्चों और उनके पेरेंट्स के लिए भी हेल्पफुल है। आज मैं इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूँगी जो कि बच्चों के पढ़ाई से रिलेटेड है कि बच्चों को पढ़ाई करते समय क्या-क्या ध्यान रखें जिससे बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर सकें। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सबसे पहले तो जब हम बच्चों को पढ़ने के लिए घर पे बैठाते हैं तो बच्चे थोड़ी देर पढ़ते हैं, उसके बाद बहाने शुरू कर देते हैं कि भूख लगी है, प्यास लगी है, वॉशरूम जाना है, ऐसा करके बहाने बनाते हैं। फिर पढ़ने बैठाने से पहले हमको कुछ ऐसा करना चाहिए कि बच्चों को कुछ पहले से ही थोड़ा खिला देना चाहिए और वाटर बॉटल भी पास में रखनी चाहिए जिससे बच्चों के बहाने कुछ कम हो जाएं और वो अच्छे से पढ़ाई कर पाएँ। दूसरी दूसरी टिप, हमें ये ध्यान देना चाहिए कि हमारे बच्चे कैसे बैठ के पढ़ रहे हैं। अगर हम उन्हें फ्लोर पर बैठा के पढ़ाते हैं तो फिर बच्चों के बैक में पेन होने लगता है और वो ज़्यादा देर तक नहीं पढ़ पाते हैं। तो हमें स्टडी टेबल का प्रयोग करना चाहिए जिससे बच्चों को पढ़ाई करने में अच्छा लगे, जैसे बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं। नेक्स्ट ये होगी कि अगर हमारे दो बच्चे हैं और दोनों पढ़ने वाले हैं और दोनों बच्चों में एज का गैप है और दोनों बच्चे एक जगह अगर बैठ के पढ़ते हैं, दोनों में अगर डिस्टेंस नहीं है तो बच्चे आपस में बातें करने लगते हैं और टाइम पास करने लगते हैं। तो हमें ये भी ध्यान देना चाहिए कि अगर दो बच्चे दोनों एक साथ बैठ के अपना होमवर्क कर रहे हैं तो हमें बीच में बैठना चाहिए या फिर दोनों के बीच में डिस्टेंस मेंटेन करनी चाहिए। और बच्चों को एक साथ ज़्यादा वर्क नहीं देना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा वर्क कर ही दें जिससे बच्चों को इजी लगता है, नहीं तो ज़्यादा वर्क एक साथ देने से बच्चों को काफ़ी हार्ड लगने लगता है। अगर हम एक बार में थोड़ा ही काम देंगे बच्चे को और थोड़ा ब्रेक लेके फिर उसको दोबारा काम करने के लिए बैठाएंगे होमवर्क, तो बच्चों को बोर नहीं लगता है, बच्चे इजीली कर पाते हैं। नेक्स्ट हमारी ये होगी कि अगर आपके दो बच्चे हैं और एक बच्चा बड़ा है, एक बच्चा छोटा है, तो छोटे बच्चे को होमवर्क कम मिलता है या फिर थोड़ी पढ़ाई कम ही करते हैं छो-, छोटे बच्चे, और बड़े बच्चे को ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। अगर छोटा बच्चा जल्दी से अपना काम ख़त्म कर लेता है और अगर खेलने लगता है या फिर टीवी देखने लगता है तो उसे देखकर बड़े बच्चे का भी पढ़ाई पर से मन हटने लगता है। तो इसके लिए हमें छोटे बच्चे को भी कुछ पढ़ाई से रिलेटेड ही देकर उसे व्यस्त रखना चाहिए, कुछ ड्राइंग बनाने के लिए या फिर कुछ ऐसा दें जिससे वो व्यस्त रहे, जिससे बड़े बच्चे को डिस्टर्ब ना होए और अच्छे से पढ़ाई कर पाए। तो ये थे कुछ टिप्स जो bachcho ko padate samay हमें dhyan रखना चाहिए। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you for watching. Bye.